नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है ashutosh, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A2ZEPathshala में। आज मेरे साथ में आप मराठा साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। यह भारतीय इतिहास का यह भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। UPSSSC PET के एग्जाम में इसको सिलेबस में भी दे रखा है इन्होंने, तो इसको भी हम जानेंगे आज। इसके को कंप्लीट एक ही वीडियो में हम कर लेंगे। जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सभी हम इसी वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। तो इस वीडियो को पूरा स्टार्टिंग से आखिरी तक का देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिसमें आगे भी आपकी इसी तरह से अच्छे से पढ़ाई चलती रहे। इसके बाद में हम लेखपाल का पेट का एग्ज़ाम होने के बाद में लेखपाल की भी क्लासेस स्टार्ट करेंगे, जिसमें हम पूरा सिलेबस कंप्लीट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज मराठा साम्राज्य। मराठा साम्राज्य में सबसे पहले जानते हैं शिवाजी के बारे में। शिवाजी मराठा साम्राज्य की स्थापना सत्रहवीं शताब्दी में शिवाजी ने की थी। ठीक, शिवाजी ने की थी। उनका जन्म 1627 ईस्वी में पूना में शाहजी तथा जीजाबाई के पुत्र के रूप में शिवनेर के दुर्ग में हुआ था। शाहजी बीजापुर राज्य के पदाधिकारी थे। इनके पिताजी का नाम शाहजी था, जिन जो कि बीजापुर राज्य के पदाधिकारी थे। शिवाजी का पालन पोषण किसने किया? दादाजी कोंडदेव तथा समर्थक गुरु रामदास के संरक्षण में इनका पालन पोषण हुआ। ये चीज़ें पूछी जाती हैं। जैसे इनकी माता का नाम बहुत बार पूछा गया है, उसके बाद इनके पिताजी कहाँ के पदाधिकारी थे ये भी पूछा गया है। ये चीज़ें सब पूछी गई हैं। इसके बाद में शाहजी ने शिवाजी के जन्म के बाद जीजाबाई को छोड़ दिया था, मतलब इनकी पत्नी को, जो यह इनकी पत्नी थी शाहजी की जीजाबाई, जो शिवाजी की माता थी, उनको इन्होंने छोड़ करके दूसरी पत्नी इनकी थी जिनका नाम था तुकोबाई, तुकोबाई मोहिते, इनके साथ में इनका साथ अपना लिया था इन्होंने। शिवाजी के व्यक्तित्व पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा था, ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, जिसमें इनके व्यक्तित्व पर सबसे ज़्यादा प्रभाव इनकी माता जीजाबाई का पड़ा हुआ था। शिवाजी ने अपना राजनीतिक जीवन एक साधारण सैनिक के रूप में प्रारंभ करके एक महान साम्राज्य की स्थापना की थी। साम्राज्य की स्थापना की। कौन सा साम्राज्य? मराठा साम्राज्य। ठीक, चलते हैं आगे, फिर बढ़ेंगे। औरंगजेब ने शिवाजी को राजा की उपाधि दी थी, ये पूछा गया क्वेश्चन है, तथा की जागीर इनको दी थी, प्रदान की थी। 1680 में शिवाजी की मृत्यु हो जाती है। इसके बाद में संभाजी, राजा राम, शिवाजी द्वितीय तथा शाहू महाराज, फिर मराठा साम्राज्य के शासक ये सब बनेंगे। इनके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अब जान लेते हैं कुछ बातें हम शिवाजी से संबंधित प्रमुख घटनाएं जो पूछी जाती हैं। 1627 में पू-, इनका जन्म हुआ, ये पूछा जाता है। फिर उसके बाद में 1643 ईस्वी में, में पिता की जागीर के प्रशासक बने तथा सक्रिय जीवन की शुरुआत की सोलह सौ तिरालीस में। सोलह सौ पैंतालीस से सोलह सौ सैंतालीस ईस्वी बीजापुर के अधीन रायगढ़, तोरण एवं कोंकण के दुर्ग की विजय इन्होंने प्राप्त की। सोलह सौ सैंतालीस में दादा कोंक देव की मृत्यु के बाद स्वतंत्र जीवन की शुरुआत की एकदम अलग। फिर उसके बाद में 1648 में पुरंदर के दुर्ग पर कब्जा किया इन्होंने। फिर सोलह सौ उनचास में पिता को बीजापुर के आदिल शाही शासक से छुड़ाने के लिए मुगलों से संधि का असफल प्रयास किया इन्होंने। फिर सोलह सौ उनसठ में बीजापुर के शासक द्वारा भेजे गए अफजल खां की हत्या कर दी। ये जो है बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन, इनकी हत्या जो है ये क्वेश्चन बार बार आता है। फिर सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में औरंगजेब के सूबेदार शाइस्ता खां को हराया तथा भगाने पर विवश कर दिया। फिर सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में मुगल सम्राट के प्रतिनिधि राजा जयसिंह के साथ पुरंदर की संधि की। ये पुरंदर की संधि किसके साथ हुई थी, ये भी बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। इसको थोड़ा सा मिटा देते हैं, साफ हो जाए जिसमें आपको पढ़ने मिले। ठीक, ये हो गया। इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जिसमें आपको बाद में पढ़ने में भी आसानी हो, जहाँ पे आपको लगे कि हाँ ये चीज़ मुझे याद करनी है, या फिर किसी भी किताब से आप पढ़ सकते हैं। फिर सोलह सौ छाछठ ईस्वी में आगरा में मुग़ल दरबार में गए, लेकिन औरंगजेब ने वहाँ धोखे से उन्हें बंदी बना लिया। उन्हें जयपुर महल आगरा में रखा गया। कुछ समय बाद वे अपने पुत्र संभाजी के साथ कारागार से भाग निकले। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ये पूछी जाती है। फिर उसके बाद में आगे जानते हैं सोलह सौ चौहत्तर में क्या हुआ। सोलह सौ चौहत्तर में प्रसिद्ध पंडित गंगा भट्ट ने शिवाजी के का विधिवत राज्याभिषेक कराया। शिवाजी ने छत्रपति और हैंदव धर्म योद्धा की उपाधि ली। माता जीजाबाई का निधन हो गया। फिर मुगल सेनापति बहादुर खान के शिविर पर आक्रमण भी इन्होंने किया। सोलह सौ चौहत्तर में ये सारे काम किए। राजगढ़ की राज को राजधानी बनाया। उसके बाद सोलह सौ अस्सी में सत्तावन वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। फिर आगे अगला शासक आता है संभाजी। संभाजी सोलह सौ अस्सी से सोलह सौ नवासी तक इन्हों ईस्वी तक इन्होंने शासन किया। शिवाजी की मृत्यु के बाद मराठा साम्राज्य में उत्तराधिकार का संघर्ष शुरू हो गया। फिर सबसे जिसमें उनके बड़े पुत्र संभाजी ये और अपने छोटे भाई राजा राम ये जो बाद में शासक बनते हैं, इनके बीच में आपस में युद्ध होता है, जिसमें संभाजी राजा राम को हरा देते हैं और फिर जो है मराठा राज्य के शासक बन जाते हैं। विजय प्राप्त करने के बाद उसने अपना पूरा शासन एक ब्राह्मण कवि कलश को सौंप दिया। उसके बाद में ब्राह्मण कवि कलश को सौंप दिया था। सोलह सौ नवासी में ईस्वी में औरंगजेब ने रत्नागिरी के समीप संगमेश्वर के दुर्ग पर दुर्ग में संभाजी को बंदी बना लिया और इनकी पत्नी यशुबाई थी। इनकी पत्नी यशुबाई यसुबाई और पुत्र साहू, ये भी आगे शासक बनेगा भी। पुत्र साहू को कैद में डाल दिया, संभाजी के को बाद में फिर मृत्युदंड दे दिया गया, इनका कार्यकाल समाप्त हो जाता है। फिर आते हैं राजा राम, जब इनके दूसरे भाई, जब इनकी मृत्यु हो गई तो इन्होंने अपना राज सिंहासन ले लिया सोलह सौ नवासी में, के बाद में सत्रह सौ ईस्वी तक ये रहते हैं। संभाजी के निधन के बाद में, संभाजी के निधन के बाद में राजा राम शासक बन जाते हैं। यह शिवाजी का दूसरा पुत्र था, ये बताया ही अभी आपको पहले। राजा राम ने जिंजी को अपनी आरंभिक राजधानी बनाया। जिंजी हो गया, जिंजी, जिंजी को अपनी आरंभिक राजधानी बनाया और बाद में उसने राजधानी सतारा में स्थानांतरित कर दी। बाद में राजधानी सतारा हो जाती है। इसमें स्वयं को संभाजी के पुत्र साहू का प्रतिनिधि माना तथा कभी सिंहासन पर नहीं बैठा। इसने प्रतिनिधि नाम नामक एक पद की स्थापना की। ये पूछा गया क्वेश्चन है कि प्रतिनिधि शब्द, ये प्रतिनिधि नामक पद की स्थापना किसने की थी? राजा राम ने। परशुराम त्र्यंबक को पहला प्रतिनिधि चुना गया था। कौन? परशुराम त्र्यंबक को पहला प्रतिनिधि चुना गया था। ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे शिवाजी द्वितीय आते हैं। इन्होंने शासन किया सत्रह सौ से सत्रह सौ सात ईस्वी तक। राजा राम के बाद उनका पुत्र शिवाजी द्वितीय बनता है, ये उनका पुत्र था, ठीक। शिवाजी द्वितीय शासक बना और राजा राम की पत्नी ताराबाई ने कोल्हापुर में अपनी सत्ता स्थापित कर ली। देखिए अलग अलग शासन बट रहा है। फिर उसके बाद सोलापुर में फिर जो है साहू आते हैं। कब? इनमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट कुछ जानने वाला नहीं है, बस इसलिए इतनी ही चीज़ें बताई। फिर उसके बाद साहू आते हैं सत्रह सौ सात से सत्रह सौ उनचास ईस्वी तक। मराठा परिसंघ का निर्माण साहू के समय ही हुआ। मराठा परिसंघ जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो बता दे रहे हैं हम आपको। साहू को अपने पिता संभाजी के साथ बंदी बना लिया गया था। फिर औरंगजेब की पुत्री जीनत उल निसा ने साहू को पुत्र की तरह पाला और सत्रह सौ सात ईस्वी में मुगल बादशाह मोहम्मद मुअज्जम ने जुल्फिकार खां के कहने पर साहू को कैद से मुक्त कर दिया। तब ये कैद से, देखिए यहाँ बताया था हमने कि कैद में कर लिया था, ठीक, साहू को इनके पुत्र। फिर अब देखिए जब कैद से छूटा तब यहाँ पे आकर के इसने अपना शासन किया। फिर साहू ताराबाई को हराकर नया मराठा शासक बन जाता है। यहाँ पे ताराबाई ने अपना शासन स्थापित कर लिया था। फिर उसके बाद इसने यहाँ पर को हरा करके अपना सत्रह सौ सात में, ठीक। फिर उसके बाद में साहू ने सत्रह सौ तेरह ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ को मराठा राज्य का पेशवा बनाया था। पहला सत्रह सौ तेरह ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ को मराठा राज्य का पेशवा, राज्य का पेशवा बनाया था। ठीक, ये हो गया इंपॉर्टेंट। मुगल शासक फर्रुख सियार ने साहू को स्वराज के शासक के रूप में मान्यता दी थी। किसने, ये पूछा गया एक बार क्वेश्चन है, फर्रुख सियार, फर्रुख सियार ने। ठीक, ये हो गया। फिर उसके बाद में मराठा पेशवा, अगला पढ़ते हैं मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ जी, ये हैं मराठा पेशवा, पहले बनाए गए थे। ठीक, पहले यहाँ बताया था। फिर उसके बाद में इनका ही शासन एक तरह से चलने लग जाता है। बालाजी ये 1713 से 1720 ईस्वी तक ये रहे हैं मराठा पेशवा। बालाजी विश्वनाथ कोंकण प्रदेश के चितपावन ब्राह्मण थे। कहाँ के? कोंकण प्रदेश, चितपावन ब्राह्मण थे। 1713 में इनको साहू ने पेशवा बनाया था। बालाजी ने अपने कार्यों से साहू एवं मराठों को काफ़ी शक्तिशाली बना दिया। फिर 1719 ईस्वी में मुगल बादशाह फर्रुख सियर ने के साथ में इन्होंने संधि की। फर्रुख सियर के साथ में संधि संधि की। इस संधि से साहू को दक्षिण भारत में चौथ और सरदेशमुखी वसूल करने का अधिकार मिला था। ये इसकी संधि में क्या हुआ था? दक्षिण भारत, दक्षिण भारत में चौथ सरदेशमुखी देशमुखी वसूल करने का अधिकार मिल गया था, का अधिकार, ये चीज़ हो गई। फिर उसके बाद में आगे देखिए, ये सब चीज़ें पढ़ते रहिएगा, ये चीज़ें आपको इस एग्ज़ाम में भी काम आएंगी, उसके बाद आगे भी सब एग्ज़ाम में काम आएंगी। ये कभी भी ऐसा नहीं है कि ये आपका वेस्ट होगा, ये ज़रूर अगर आप अच्छे से इसको पढ़ रहे हैं तो वो हमेशा के लिए आपके लिए सभी एग्ज़ाम के लिए बढ़िया क्लियर हो जाएगा, अगर आपने एक बार अच्छे से पढ़ लिया ढंग से। फिर मराठों को दिल्ली दरबार में हस्तक्षेप करने का यह प्रथम अवसर था। फिर इसके बाद में बालाजी विश्वनाथ ने पेशवा का पद, पेशवा का पद वंशानुगत बना दिया था, वंशानुगत बनाया। ठीक, फिर उसके बाद आते हैं बाजीराव प्रथम, 1720 से 1740 ईस्वी में अपने पिता जो हैं, इनके पिता थे ये बालाजी विश्वनाथ। ठीक, इनके पुत्र जो हैं बालाजी प्रथम, 1720 में इन्होंने पेशवा का पद संभाला, पेशवा का पद संभालते हैं। फिर वह महान सेनानायक, राजनीतिज्ञ तथा कूटनीतिज्ञ था। उसने पेशवा की श्रेष्ठता स्थापित कर दी, इसी ने पेशवा की श्रेष्ठता स्थापित की।
श्रेष्ठ था, स्थापित कर दी। फिर उसके बाद में संभाजी द्वितीय को हराकर साहू को एक छत्र मराठा शासक बनाया। वारेना की संधि इसने की। वारेना की संधि कब की थी? 1731 में। संभाजी द्वितीय ने साहू की अधीनता इसके में स्वीकार कर ली थी। बाजीराव के समय ही मराठों को मालवा और नर्मदा तथा चंबल नदी के बीच की संपूर्ण भूमि पर अधिकार मिला। अपने 20 वर्ष के कार्यकाल में इसने 1720 से लेकर 1740 तक में भारत की सर्वश्रेष्ठ शक्ति बनाया दिया था इसने मराठों को। मराठों को ये पूछा गया है कि मराठों को सर्वश्रेष्ठ शक्ति बनाने का किसको जाता है? बाजीराव प्रथम को। फिर उसने बाजीराव प्रथम ने हिंदू पद पादशाही के सिद्धांत पर प्रतिपादन किया और अपनी प्रेमिका मस्तानी बेगम के वियोग में 1740 में इसकी मृत्यु हो जाती है। इनकी बेगम का नाम था मस्तानी बेगम। मस्तानी बेगम के वियोग में, ठीक, ये हो गया। फिर आगे बढ़ते हैं। बालाजी राव 1740 से लेकर 1761 ईस्वी तक में बाजीराव की मृत्यु के बाद साहू ने अपने पुत्र बालाजी नाना साहब, इनको नाना साहब भी कहते थे, नाना साहब को पेशवा बनाया। बालाजी बाजीराव के समय 1761 ईस्वी में पानीपत का तृतीय युद्ध होता है। ये बहुत बार पूछा गया है, पानीपत का तृतीय युद्ध युद्ध हुआ। यह युद्ध किसके किसके बीच हुआ था? मराठों और अहमद शाह अब्दाली, अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ था। ठीक, ये चीज़ हो गया। यह युद्ध में मराठों का नेतृत्व किसने? सदाशिवराव भाऊ ने किया था। सदाशिव राव भाऊ ने इनका नेतृत्व किया था। इसमें मराठों की बुरी तरह हार हुई और उसकी शक्ति को अत्यधिक धक्का पहुंचा। इस युद्ध से मराठों की हार का सबसे प्रमुख कारण सदाशिवराव की कूटनीतिक असफलता थी और अब्दाली का श्रेष्ठ नेतृत्व। इसका नेतृत्व अच्छा था, इनकी नेतृत्व नहीं अच्छा था, इसलिए इनकी हार हो जाती है। फिर जो है अगला आते हैं शासक इनका माधवराव नारायण प्रथम, 1761 से लेकर 1772 ईस्वी तक। बालाजी के बाद माधवराव नारायण राव पेशवा बना। इसे सबसे महान पेशवा माना गया है। इसे इसे सबसे महान पेशवा। ज़्यादा क्वेश्चन इनसे पूछे नहीं जाते हैं। इसके समय में मुगल बादशाह आलम को अपनी संरक्षता में मराठों ने सिंहासन पर बैठाया।
ठीक, फिर आगे आता है अगला नारायण राव, सत्रह सौ बहत्तर से लेकर सत्रह सौ तिहत्तर, एक साल के लिए। माधवराव के पश्चात उसका भाई नारायण राव पेशवा जो है, ये नारायण राव पेशवा माधवराव का भाई था, एक वर्ष के लिए बनता है शासक। फिर उसके चाचा रघुनाथ राव ने उसकी हत्या कर दी थी, फिर तो ये भी चले जाते हैं। फिर उसके बाद में माधवराव नारायण द्वितीय का शासन आता है सत्रह सौ चौहत्तर से सत्रह सौ पंचानवे ईस्वी तक। माधवराव पेशवा द्वितीय अल्पायु था, मतलब इनकी आयु बहुत कम थी जब यह शासक बना। इस कारण उसने उसके समय में गठित बारह भाई परिषद, बारह भाई परिषद ने उसको संरक्षण दिया। इसके समय में महादजी सिंधिया ने उत्तर भारत के मराठों की श्रेष्ठता स्थापित की और मुगल बादशाह शाह आलम को अपने ऊपर आश्रित रखने में सफल रहा। सत्रह सौ सत्रह सौ पचानवे में नाना फडणवीस से आतंकित होकर पेशवा ने आत्महत्या कर ली थी, आत्महत्या कर ली थी इसने। फिर उसके बाद आखिरी आता है इनका बाजीराव द्वितीय, सत्रह सौ छियानवे से अठारह सौ अट्ठाईस तक, अठारह सौ अठारह ईस्वी तक यह अंतिम पेशवा था। इसके समय में अंग्रेज, फिर अठारह सौ अठारह में होती है मंदसौर की संधि की संधि, ठीक, ये होती है। इसमें जो है पेशवा का पद समाप्त कर दिया जाता है और पेंशन बाजीराव को पेंशन देकर बिठूर भेज दिया जाता है। ठीक, ये चीज़ें हो गई। उनका मराठा शासन एवं संस्कृति में कुछ चीज़ें पूछी जाती हैं, वो बता देते हैं, वो भी कंप्लीट हो जाए आपका। मराठा प्रशासन की स्थापना मुख्यतः शिवाजी ने की थी। फिर यह अहमदनगर एवं मलिक अंबर की व्यवस्था से बहुत प्रभावित थे। कुछ तत्व मुगल शासक व्यवस्था से भी ये ले लेते थे, उस टाइम मुगल शासन भी चल रहा था क्योंकि एक तरफ। फिर मराठा साम्राज्य का मुखिया शिवाजी का वंशज छत्रपति था, जो सतारा राजा, सतारा का राजा था। वह सर्वोच्च प्रशासक, न्यायाधीश और सेनापति भी होता था। पेशवाओं के बाद धीरे धीरे इसकी शक्ति में कमी आने लगी। सत्रह सौ पचास में समझौता हुआ, ठीक, कौन सा? संगोल, संगोला समझौता। इसमें पेशवा का राज्य जो है अंग्रेजों के साथ में वो अलग हुआ था, ठीक, ये दूसरा है। इसमें क्या हुआ था, पेशवा का राज्य का वास्तविक मुखिया बन गया था। पेशवा राज्य का वास्तविक मुखिया, विक मुखिया, ठीक, ये हो गया। फिर इसके बाद में इनके यहाँ अष्टप्रधान होते थे प्रशासक, प्रशासक अष्टप्रधान होते थे। आठ मंत्रियों की समिति होती थी, आठ मंत्रियों की समिति की समिति।
इसकी सहायता से शासन प्रशासन चलता था, जिसका गठन शिवाजी ने किया था। अष्टप्रधान की सहायता के लिए आठ सहायक होते थे, दीवान, सबनीस, कार कारखाने, खानेस होगा यहाँ पे, कारखानिस कारखानिस, मजूमदार, फडनीस और चिटनीस और जमादार और कोटनीस, ये सब जो हैं इनके सहायक होते थे। फिर इसमें अष्ट प्रधानों में नायाब में चिटनिस चिटनिस का स्थान सर्वोच्च था, जो सभी प्रकार के राजनीतिक पत्र व्यवहार का निरीक्षण करता था और राजकीय पत्र भी लिखता था। सेनापति के अलावा सभी अष्टप्रधान ब्राह्मण होते थे तथा पंडित राव तथा न्यायाधीश के अलावा सभी को अवसर पड़ने पर सेना का नेतृत्व भी करना पड़ता था। अब देख, पुणे पुणे में होगा पूना, पहले पूरा नाम था। पुणे में पेशवा का सचिवालय था, जिसे हुजूर दफ्तर भी कहते थे। यह मराठा प्रशासन का केंद्र था। फिर उसके बाद में देख लीजिए अष्ट प्रधान में कौन कौन से होते थे। पेशवा होता था अथवा मुख्य प्रधान, संपूर्ण राज्य के शासन की देखभाल करना इसका काम होता था। दूसरे में मंत्री, इसका राजा की सुरक्षा, दैनिक कार्यों का लिखना आदि होता था। सचिव होता था, इसको दूसरों की भाषा ठीक करना तथा आय व्यय की देखभाल करना। आमात्य, मजूमदार, मत्य राज्य की आय तथा व्यय की देखभाल करना। सुमंत विदेश मंत्री होता था। सेनापति सेना प्रमुख, न्यायाधीश न्याय संबंधित, पंडित राव धार्मिक कार्य के लिए होते थे। फिर आगे बढ़ते हैं, इसमें एक चीज़ और भी बता दें हम, इसमें कैसे प्रांत सूबा कहलाता था। इसमें प्रांत सूबा कहलाता था, सूबा कहलाता था, जिसका प्रमुख क्या होता था? सूबेदार होता था। सूबेदार होता था। बड़े प्रांतों में सर सूबेदार होते थे। बड़ा प्रांत अगर हुआ, बड़ा प्रांत तो वहाँ पे सर लग जाता था उनके आगे, सर सूबेदार होते थे वहाँ पर। फिर उसके बाद में और भी अधिकारी होते थे, कौन कौन से? मामला, मामलातदार, फिर काम विसदार, साथ में देशमुख, फिर दर दर खदार, ये सब और भी अधिकारी होते थे। फिर शिवाजी के समय सोलह प्रांत थे, सोलह प्रांत थे शिवाजी के समय। और प्रांतों का विभाजन होता था तरफ, मौजा और ग्राम में प्रांतों का विभाजन होता था। ग्राम का मुख्य अधिकारी क्या कहलाता था? ग्राम का मुख्य अधिकारी पटेल कहलाता था। पटेल था जो कर संबंधी, न्याय संबंधित, प्रशासनिक कार्य, ये सारे काम पटेल ही करता था। पटेल का पद जो था वो वंशानुगत था, वंशानुगत था, एक वंश को चलता था। और इसे बेचा और खरीदा भी जा सकता था। जिसके पास ज़्यादा पैसे हों वो पटेल का पद खरीद भी सकता था, बेच भी सकता था। नगर का मुख्य शासक कोतवाल होता था, कोतवाल। यह नगर का मुख्य दंडाधिकारी भी होता था। मराठा सेना का गठन मुगल व्यवस्था पर किया गया था। शिवाजी की नियमित सेना को क्या कहा जाता था? पग कहा जाता था। नियमित सेना शिवाजी की।
ठीक, पग कहा जाता था। घुड़सवार मराठा सेना का प्रमुख अंग भी थे। सेना की सबसे छोटी टुकड़ी होती थी जिसमें नौ लोग होते थे। सबसे छोटी टुकड़ी, छोटी टुकड़ी को में नौ लोग हुआ करते थे। फिर उसके बाद में शिवाजी की अश्वरोही सेना दो भागों में विभक्त थी, बर्गी और सिलहदार। ये चीज़ अलग से लिख दे रहे हैं इनको क्योंकि ये पूछा गया है। बर्गी और सिलहदार, सिलहदार इन अश्वरोही सेना, अश्वरोही सेना दो भाग में बटी हुई थी। फिर एक था, इसके बारे में एक बार पूछा गया है, इब्राहिम गार्दी कौन था मराठा साम्राज्य में? ये प्रसिद्ध तोपची था, प्रसिद्ध तोपची था। भूमिकर आय का प्रमुख साधन था। कर कैसे आता था? भूमिकर जो है आय का प्रमुख साधन था। फिर उसके बाद में और भारत के इतिहास में सबसे पहले चौथ, चौथ सबसे पहले रामनगर के राजा ने दमन की पुर्तगाली प्रजा से वसूल किया था, पुर्तगाली प्रजा से वसूल किया था, प्रजा से वसूला था। ठीक, ये चीज़ें हो गई। फिर एक और चीज़ पूछ ली जाती है, आंग्ल, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब हुआ है? 1775 में से 1782 ईस्वी तक। ये बहुत बार पूछा गया है। आंग्ल मराठा युद्ध, मराठा युद्ध 1775 से 1782 होता है प्रथम, फर्स्ट वाला। ठीक, फिर द्वितीय कब होता है? द्वितीय होता है 1803 से लेकर के 1805 ईस्वी तक, ये द्वितीय होता है, द्वितीय। ठीक, फिर तीसरा होता है थर्ड, 1817 से लेकर 1818 ईस्वी तक तीसरा होता है आंग्ल मराठा युद्ध, मराठा युद्ध। ठीक, ये चीज़ें हो गई। फिर उसके बाद ये संधियों के बारे में पूछा जाता है, कब कौन सी हुई थी? पुरंदर की संधि 1665 में, सूरत की संधि 1775 में, संगोला की संधि 1750 में, बड़गांव की संधि 1779 में, सालबाई की संधि 1782 में, बसीन की संधि 1802 में, देवगांव की संधि 1803 में, और फिर उसके बाद में पूना संधि 1817 में, ग्वालियर की संधि 1817 में, फिर मंदसौर की संधि 1818 में होती है। लेंगे अब अगले लेक्चर में। आपका एक दो टॉपिक और बचा है, वो कंप्लीट हो जाएगा तो आपका भारतीय इतिहास कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में इंडियन नेशनल मूवमेंट होगा, अगर टाइम बचेगा तो मैं उसको भी करवा दूंगा, नहीं तो फिर आपके अब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन शुरू होंगे जिससे आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की। ठीक, मिलेंगे अगले लेक्चर में। नमस्कार, धन्यवाद।